डेरिवेटिव की real life examples में मैं समझता हूँ सबसे बेस्ट एग्जांपल यही होगी कि with respect to the time आपने अभी तक डिफरेंट सेशंस के अंदर डिफरेंट चीज़ें पढ़ ली। यही चीज़ें तो हमने डेरिवेटिव पे देखी या स्लोप ऑफ द फंक्शंस पे देखा कि with respect to the time किसी चीज़ में चेंजिंग किस तरह से आ रही है, which mean instantaneous rate of the change. Hi, मैं हूँ fahad hussain, आप ये video calculus and trigonometry course में मेरे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं। इस सेशन पे हम 2.2 के कुछ लास्ट दो सेशन को डिस्कस करेंगे, which mean sine function and cosine functions के फॉर्म पे अगर हमारे पास कोई फंक्शन मौजूद हो तो उसके डेरिवेटिव कैसे निकालते हैं, और इसी तरह डेरिवेटिव को with respect to the rate of change, uh, with examples देख रहे होंगे। तो वीडियो फर्दर कंटिन्यू रखने से पहले बताता चलूँ कि प्रीवियसली तमाम वीडियोस मेरे यूट्यूब चैनल पर मौजूद है। fahad hussain C S search करने के बाद आप मेरे यूट्यूब चैनल पर आएंगे, इसके playlist पर जाएंगे जहाँ डिफरेंट डिसिप्लिन्स की वीडियोस मौजूद हैं, विद ईज इन्हें वॉच किया जा सकता है। जबकि इन वीडियोस पे इस्तेमाल होने वाले content related material which mean presentation, slide, code, ये तमाम चीज़ें मेरे blog fahad hussain C S blogspot dot com पर है। तमाम मटेरियल को फ्रीली डाउनलोड करके यूज़ किया जा सकता है। तो चैनल पर अगर नए हो, चैनल को Subscribe नहीं किया तो ज़रूर Subscribe करें ताकि इसी तरह की चीज़ें बर वक्त आसानी के साथ आप सीखते रहें। वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। तो प्रीवियस सेशंस पे हमने बुक को फॉलो किया और मैं बुक को, अ, इस सेशन से और प्रीवियस सेशन पे इसलिए डिस्कस किया क्योंकि बुक के ज़रिए से हम बेस्ड ऑन द कंटेंट तमाम एग्जाम्पल को भी कवर कर रहे होते हैं और तमाम टॉपिक्स को भी। Slides में कुछ चीज़ें कुछ शॉर्ट वे पर होती हैं, लेकिन जहाँ जहाँ स्लाइड की ज़रूरत होगी हम स्लाइड को भी प्रेफर कर रहे होंगे। Okay, uh, using the sum and difference rules, ये लास्ट टॉपिक था हमारा। चैप्टर 2, uh, के पेज नंबर 112 पे मौजूद हूँ। Uh, नेक्स्ट जो हमारे पास टॉपिक है वो है derivative of the sine and cosine functions. As we know कि ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस डिफरेंट हो सकते हैं, ठीक है। Uh, as the last of the videos मैं ट्रिग्नोमेट्रिक्स के कुछ, uh, डेरिवेटिव भी, uh, आपसे शेयर करूंगा, लेकिन बेसिक ये है कि हम एट, uh, सेपरेट सेशन के अंदर ट्रिग्नोमेट्रिक्स को तफसीलन जानेंगे। अभी हम डेरिवेटिव फॉर्म पर सिर्फ डिस्कस कर रहे हैं। अगर हमें किसी फंक्शन में साइन दिया जाए या कोसाइन दिया जाए तो सिंपली उसकी डेफिनेशन क्या कहती है कि अगर मैं साइन ऑफ एक्स का डेरिवेटिव निकाल रहा हूँ तो साइन एक्स का डेरिवेटिव होता है कॉस एक्स। अगर हमें कॉस एक्स दिया जाए और कहा जाए कि आप इसका डेरिवेटिव निकालें तो इसका रूल हमें ये कहता है कि that is equivalent और equal to minus sine x, which mean अगर मुझे सिंपल साइन एक्स दिया जाएगा तो कॉस एक्स होगा और कॉस एक्स दिया जाएगा तो इसका माइनस साइन एक्स होगा। अब सवाल ये हो सकता है कि क्या मुझे कहीं पर माइनस साइन एक्स दिया जा सकता है in a form of this, uh, function? बिल्कुल दिया जा सकता है, हमें परेशान नहीं होना है। हमें यहाँ पर यह बताया गया है कि साइन एक्स का कॉस एक्स होता है, ठीक है, हम डायरेक्टली साइन एक्स की जगह पर कॉस एक्स लिख देंगे, दैट्स इट। अब अंडरस्टूड है कि यहाँ पॉजिटिव था तो यहाँ पे भी पॉजिटिव, लेकिन इसके साथ क्या मौजूद है, नेगेटिव, तो मैं यहाँ पे नेगेटिव लिख दूंगा, तो that will be the solution. तो इस चीज़ को कंफ्यूज करने के लिए क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जा सकता है या जाता है। अच्छा, अब ये चीज़ हो गई। अब इसी चीज़ को अगर आप बेसिक जो हमारा फॉर्मूला है जिस पे हम प्रूफ कर रहे होते हैं अपने, अ, डेरिवेटिव को, तो उसमें इनकी वैल्यूज पुट की गई है। जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं कि जहाँ पर हम सिर्फ function x plus del x लिखते थे वहाँ पर हमने साइन एक्स लिख दिया। सेम लॉजिक के साथ वैल्यूज मल्टीप्लाई होकर ओपन हुई, ओपन होने के बाद कैंसिल हुई, कैंसिल होने के बाद ये वैल्यू सेपरेट हो गई, कॉस एक्स को और साइन एक्स को मैंने इसके साथ मैंने सेपरेट कर लिया। लिमिट वैल्यू टेन टू ज़ीरो आ रही थी क्योंकि यहाँ पर ये जो वैल्यूज़ थी हमारे पास साइन एक्स की वो यहाँ पर कैंसिल हो जाएगी डेल एक्स और डेल एक्स के साथ, तो हमारे पास सिर्फ कॉस एक्स यहाँ से बच जाएगा और साइन एक्स, जबकि ये जीरो से मल्टीप्लाई होगा तो वैल्यूज़ कन्वर्ट होकर हमारे पास क्या आ जाएगी, कॉस एक्स। अब सवाल ये अगर पूछा जा रहा है कि ये कॉस एक्स किस तरह से आ रहा है, तो ये चीज़ उसकी प्रूवमेंट है जो डिफरेंट टाइम या डिफरेंट सेशंस के अंदर हम कवर कर चुके हैं कि एक्चुअली ये फार्मूला क्या होता है और इस ये किसी भी वैल्यूज़ को किस तरह से प्रूव करके हमें दे रहा होता है, ठीक है। अब अगर आप डेरिवेटिव के फॉर्म पर फंक्शंस के टेंजेंट लाइन को चेंज होता हुआ देखें तो ये चीज़ समझना हमारे लिए और भी अप्रोप्रिएट होगी in a form of the real life example. कैसे? देखो, इनिशियली जो फंक्शन हमें दिया गया वो साइन एक्स दिया गया, ठीक है। जब मैं साइन एक्स को प्लॉट करता हूँ तो ये कुछ इस तरह से कर्व लाइन बनाती है जैसे यहाँ मौजूद है। अब इसके मल्टीपल पॉइंट हैं, जैसे आप देखो कि एक पॉइंट ये रहा, ठीक है, इस लाइन पर टेंजेंट की वैल्यू ज़ीरो होगी। क्यों ज़ीरो होगी ये आप मुझे कमेंट पर बताएंगे कि ये ज़ीरो क्यों है, हम ऑलरेडी जान चुके हैं। आ, इसी तरह से यहाँ पर हमने कमेंट्स, सॉरी, यहाँ पर हमने टेंजेंट लिया हुआ है, यहाँ पर ये भी एक हॉरिजॉन्टल लाइन है, यहाँ पर भी कमेंट की वैल्यू, स्लोप की वैल्यू ज़ीरो है और इसी तरह हमने यहाँ पर लिया हुआ है। जब हम किसी भी पॉइंट पर स्लोप निकाल रहे हैं तो निकालने की बिहाफ पर जो फंक्शन हमें कन्वर्ट होकर मिल रहा है, which mean sine x cos x में मिल रहा है और कॉस एक्स साइन एक्स के माइनस के साथ मिल रहा है, तो एक्चुअली इसका मतलब ये है कि जब मैं स्लोप निकालूंगा तो हमारे फंक्शन का शेप भी चेंज हो रहा है, यानी अगर साइन एक्स ऐसा है तो ये कन्वर्ट होने के बाद कॉस एक्स इस कर्व में आएगा, ठीक है, क्योंकि साइन एक्स जो होता है, अगर मैं यहाँ पर बनाऊँ ना देखो साइन एक्स, एक्स कुछ यूँ होता है, ठीक है, जबकि कॉस एक्स जो होता है वो कोन की शेप पर होता है, एज लाइक आप ऐसे समझ लो यूं यूं होता है कोन की शेप पे, ठीक। ये जो है हमारा कॉस एक्स है और ये साइन एक्स, ठीक है। तो मैंने एक कर्व में बनाया है, यानी इस तरह से इसकी वैल्यूज कंटिन्यूटी के साथ यूं बढ़ सकती है और इसकी भी कंटिन्यूटी के साथ कोन बना सकती है, ये हमें याद रखना है। तो ये साइन एक्स था, ये कॉस एक्स था। अब ये किस तरह से आया, क्योंकि इसके जब डेरिवेटिव को कन्वर्ट किया गया तो कर्व ने अपने शेप को चेंज कर लिया। जैसे आप देख रहे हो यहाँ y positive, y negative, y bar negative और वाई बार पॉजिटिव दिखाया जा रहा है। जाहिर सी बात है जो डेरिवेटिव की वैल्यूज आएगी उसके बिहाफ पर ये रिजल्ट चेंज हो रहा है। Hope you understand sine x and cos x. इसी तरह ट्रिग्नोमेट्रिक्स के टेन एक्स, कॉस एक्स, इस तरह से मल्टीपल जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस होते हैं उसके भी रूल्स मौजूद हैं जो हम at the last of this session जान लेंगे। Okay, derivative involving sine x and cos x, cosine x, यहाँ पर कुछ फंक्शंस दिखाए गए हैं, जैसे y equal to two sine x है, विच मीन यह फंक्शन के अंदर मौजूद है, तो मैंने डायरेक्टली यहाँ पर साइन की जगह कॉस लिख दिया, टू क्योंकि कॉन्स्टेंट है तो कॉन्स्टेंट अपनी जगह वैसे ही रहेगा, ठीक है। Y is equal to sine x upon two, क्या मैं यहाँ से वन अपॉन टू को सेपरेट कर सकता हूँ? जी बिल्कुल कर सकता हूँ, क्योंकि ये कॉन्स्टेंट पार्ट है, ठीक है। क्या बच गया? साइन एक्स। साइन एक्स का क्या होता है? कॉस एक्स। कॉस एक्स लिख दिया, आप इस फॉर्म पे लिखें या फिर इस फॉर्म पे लिखें, both are same. X plus cos x, ठीक है, एक्स प्लस कॉस एक्स को अगर आप देखें, क्योंकि ये वाई के फंक्शन के फॉर्म पर, तो जब मैं इसका डेरिवेटिव निकालूंगा एक्स का, क्योंकि इसकी वैल्यू वन है, एक्स पे वन है तो वन पहले आएगा, एक्स की वैल्यू वन माइनस वन हो जाएगी तो जीरो का मतलब वन है, प्लस प्लस साइन अगर मैंने लिखा तो कॉस का माइनस साइन होता है, तो मैंने माइनस साइन यहाँ पर लिख दूंगा, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, तो उसका मतलब है ये फॉर्मेट आ जाएगा। वेरी सिंपल थिंग कि अगर हमें ट्रिग्नोमेट्रिक के बिहाफ पर कोई फंक्शन दिया जाए तो हम उसे किस तरह से सॉल्व करेंगे। टेक्नोलॉजी के फॉर्म पर अगर देखा जाए तो इंटरप्रिटेशंस किसी भी फंक्शंस की ग्राफिकल फॉर्म पे for the sake of the understanding derivative बहुत ही आसान होती है। यानी हम फंक्शंस को जब प्लॉट कर लेते हैं तो प्लॉट करने के बिहाफ पर हमें फंक्शन को समझना आसान होता है। यही चीज़ यहाँ पर बताई जा रही है। इस फॉर्म को समझने के लिए हमें इस कंप्लीट ग्राफ के विजुअलाइजेशन को समझना होगा। जैसे देखें y equal to two sine x यहाँ पे लिखा हुआ है, जबकि सेकंड जो है y equal to three upon two sine x है। तो ये जो साइन एक्स की वैल्यूज़ यहाँ पर चेंज हुई हुई है, इस बिहाफ पर फंक्शंस की ये कर्व साइन बन रहा है, ठीक है। जब मैं इसका डेरिवेटिव निकाल रहा हूँ, ठीक है, तो उसकी डेरिवेटिव की वैल्यूज़ क्या आ रही थी, टू कॉस एक्स आ रहा था। इसी तरह थ्री पॉइंट टू को निकालेंगे तो इसकी डिफरेंट वैल्यूज़ आ रही होगी। अब यहाँ पर इंडिकेट करके दिखाया जा रहा है कि ये कर्व लाइन जो है वो साइन एक्स है, जबकि ये कर्व लाइन यहाँ पर one upon two sine x की, ठीक है। तो और जबकि अगर मैं ए साइन एक्स का डेरिवेटिव निकालता हूँ तो ए कॉस एक्स आता है, ए यहाँ पर कॉन्स्टेंट है तो कॉन्स्टेंट वैल्यू वैसी रहेगी और साइन एक्स का कॉस एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो in a form of the technology अगर आप इस फंक्शंस को किसी भी सॉफ्टवेयर पे विजुलाइज करेंगे और वहाँ पर डेरिवेटिव देख रहे होंगे तो ये बात समझना हमारे लिए मज़ीद आसान रहेगी। अब हम बात करते हैं कि क्योंकि हम ये सारी चीज़ें इसीलिए पढ़ रहे हैं ताकि हमें Deep Learning, Machine Learning या डेटा साइंस में इन चीज़ों को समझना हमारे लिए आसान रहे, ठीक है। तो इससे हमें ग्रोथ का पता चल रहा है कि जब किसी फंक्शंस की ग्रोथ वैल्यूज़ हो रही होती है तो किसी भी इंस्टेंटेनियस या इंस्टेंस वैल्यू पर या स्पेसिफिक पॉइंट पर वैल्यूज़ पे उसकी ग्रोथ को किस तरह से चेक किया जा रहा होता है कि यहाँ पर इसकी जो टिल्ट साइन है या कर्व है या शेप है वो किस तरफ उसका झुकाव है, पॉजिटिव डायरेक्शन पे, नेगेटिव डायरेक्शन पे या फिर एक वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल लाइन पर है। तो इसी चीज़ को हम डेरिवेटिव पे जान रहे होते हैं, इधर वो नॉन ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस हो या फिर ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन क्यों ना हो। ओके, तो so that's the end of the some rules of the derivative. इसके बाद जो हमारे पास टॉपिक आता है वो आता है rate of change, ठीक है। Rate of change क्या है? सिंपल uh, के rate of change में हम ये देखना चाहते हैं कि uh, अगर हम फिजिक्स के सेंटेक्स पे बात करें, जैसे फार्मूले पे आप यहाँ देख रहे हो कि अगर मैं rate of change देखना चाह रहा हूँ किसी की uh, किसी भी स्पीड के फॉर्म पर या वेलोसिटी के फॉर्म पर आप कह लें, तो इस इसमें हमें ये देखना होगा कि with respect to the time वो कितना डिस्टेंस कवर कर रहा है। तो distance divide by time is equal to the rate of change, right. अब इस चीज़ को एवरेज वेलोसिटी कहा जा रहा है, ठीक है। एवरेज वेलोसिटी बराबर होता है change in S divide by change in time, which mean जो चेंजिंग दो पॉइंट्स के दरमियान with respect to the distance आया है, यानी डिस्टेंस यहाँ पर ए था, यहाँ पर बी है, तो इनमें क्या डिस्टेंस है, और with respect to the time, ठीक है, यानी यहाँ पर क्या टाइम था जब हमारी आ, जो ऑब्जेक्ट मौजूद था और यहाँ पर टाइम क्या था, उनके दरमियान जो डिस्टेंस। और जब मैं इसका डिवाइडिंग या रेशो वैल्यूज़ लूँगा तो वही चीज़ उसकी क्या कहलाएगी, एवरेज वेलोसिटी कहलाएगी। ये चीज़ हमने डेरिवेटिव के फर्स्ट सेशन पे भी देखा था कि इंस्टेंटेनियस और simple average rate of change क्या है। यहाँ पे कुछ फिजिक्स की एग्जांपल्स हैं ताकि हमें ये कॉन्सेप्ट और भी अच्छे तरीके से समझ में आ जाए कि एवरेज वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट एक्चुअली है क्या। I am going to zoom it now. So there is a question.
So if a billiard ball is dropped from the height of the 100 feet, एक बॉल है जो 100 फीट से की हाइट से ड्रॉप की जा रही है, its height s at a time t is given by the position function s equal to minus sixteen t square plus s, यानी जो हमारी हाइट वैल्यूज़ है उसे एस से रिप्रेजेंट किया जा रहा है जबकि टी टाइम है, तो जिसकी पोजीशन फंक्शन होगा इस प्रॉब्लम को उसे इंडिकेट करके दिखाया गया कि minus sixteen t square plus hundred पे, where s is a measure in feet and t measure in a seconds, यानी टाइम जो है वो सेकंड पे है जबकि हाइट जो है वो फीट पे यहाँ पे दी गई है। तो find the average velocity over each of the following time interval. तो इन टाइम इंटरवल के बिहाफ पर मुझे इनकी एवरेज वेलोसिटी मालूम करनी है। वेरी सिंपल। देखो सबसे पहले अगर मैं ए पार्ट को करूं तो इनके जो इंटरवल दिया गया है वो 1 से 2 के दरमियान है, यानी स्टार्टिंग और एंडिंग वैल्यूज़ बता दी गई है। अगर मैं इनिशियली इस फंक्शन को देखूं तो इस फंक्शंस की वैल्यूज़ मैं डायरेक्टली पुट कर सकता हूँ, ठीक है। तो एस की वैल्यू मैंने 1 पुट किया और उसके बाद माइनस सिक्सटीन टी का स्क्वायर 1 का स्क्वायर प्लस हंड्रेड कर दिया, इसे सॉल्व किया, इसकी वैल्यू आ गई 84। अब जो सेकंड इंटरवल वैल्यू है वो 2 है, 2 के लिए जब मैंने इसे सॉल्व किया तो उसकी वैल्यू आ गई 36, यानी मुझे दोनों के इंटरवल्स की वैल्यूज़ मिल गई। अब जब दोनों इंटरवल्स की वैल्यू मिल गई तो अभी हमने टॉप पर इसका फॉर्मूला देखा है कि चेंज ऑफ एस, इस पार्ट को अगर आप देखें, change of s divide by change of t, तो 36 माइनस 84, ठीक है, यानी 2 minus 1, T two minus T one, ये हमने किया है यहाँ पर। तो 36 minus, uh, 84 divide by intervals difference, interval difference क्या है 1 एंड 2, तो 2 माइनस 1 करूंगा। इससे जब मैंने सॉल्व किया तो इसकी वैल्यू आ गई माइनस फोर्टी एट फीट पर सेकेंड, यानी बेस्ड ऑन दिस इंटरवल जो ये मेजर्स इसकी, अ, डिस्टेंस है in a form of the feet, the quantity of the feet is here minus forty eight feet per second. We are not solving the physics problem actually, uh, the solution or the question suggests us to understand about the average velocity and the difference between the instantaneous rate of the change to understand more thing or the depth understanding about the derivative concept. The next one, uh, the interval 1 comma 1.5, same logic इस्तेमाल किया मैंने और सेम लॉजिक के बिहाफ पर जो हमें दो वैल्यूज़ मिल रही है, uh, fall from the height 84 feet और 64 फीट की मिल रही है, ठीक है। Uh, बाकी मैंने दोनों को डिफरेंस किया जबकि इंटरवल 1.5 और 1 थी, इस बिहाफ पर माइनस फोर्टी मिली। थर्ड पे सेम लॉजिक के साथ वैल्यूज अप्लाई की जबकि इंटरवल 1 कॉमा 1.1 है, एक वैल्यू 84 मिली, एक 64 मिली, सॉरी 84.64 मिला, ठीक है। दोनों का डिफरेंस निकाला तो माइनस थर्टी सिक्स पॉइंट सिक्स की एवरेज वाली मिल गई। तो based on this these interval, the average velocities of, uh, A, B and C are this, जो भी हमने यहाँ पर देखा। होप यू अंडरस्टैंड कि, uh, जब हमें कोई डिस्टेंस दिया जाए with respect to the time, हमें एवरेज वेलोसिटी निकालनी हो जबकि पोजीशन फंक्शन हमारे पास मौजूद हो, तो हम उसे किस तरह से, uh, निकाल रहे होते हैं। Note that the average velocity are negative, indicating that the object is moving downward. That's a very important thing. जब डाउनवर्ड कोई ऑब्जेक्ट मूव हो रही होती है तो उसका मतलब है कि उसकी जो, uh, वैल्यू होगी वो नेगेटिव होगी। Okay, moving ahead, अब इसी फंक्शंस को जो अभी हमने यहाँ पर डेरिवेटिव के फॉर्म पर सॉल्व किया, सिंपल एवरेज रेट पर, अगर मैं उसे डेरिवेटिव इंक्लूडिंग लिमिट सिंटेक्स पे लेकर आऊँ तो ये कन्वर्ट हो जाएगा limit del t tend to zero S t plus del t minus S t. Very simple, बार बार हम इन चीज़ों को सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। मैं समझता हूँ कि आपको ये चीज़ याद हो जानी चाहिए। हम इस तरह से लिखते हैं ना, f of x plus change x, यानी डेल एक्स, ठीक है, जो सिंपल बिल्कुल फॉर्मूला था, माइनस एफ ऑफ एक्स, ठीक, फिर उसको डिवाइड करते थे चेंज ऑफ एक्स से। बिल्कुल यही चीज़ यहाँ पर, डिस्टेंस एंड, जो डिस्टेंस का और टाइम के रिस्पेक्ट से कन्वर्ट हो गया, जबकि एस बार टी बराबर हो रहा है कि ये फर्स्ट डेरिवेटिव का सिंटेक्स है, जिस तरह हम वाई बार लिखा करते थे या एफ ऑफ एक्स बार लिखा करते थे, तो based on this physics problem ये एस बार टी में कन्वर्ट हो जाएगा। इसी तरह से जो रूल्स होते हैं हमारे फिजिक्स के, including the speed, resistance, this form, तो पोजीशन फंक्शंस एक और प्रॉब्लम यहाँ पर दिखाई जा रही है जिसमें आ, बताया जा रहा है कि एस ऑफ टी जो स्पीड है with respect to the time that is equal to one upon two g t square plus v naught t plus s naught. ये एक सिंपल फंक्शन है, I am not going to depth of this, यानी कोई भी प्रॉब्लम होगी तो उसका प्रॉब्लम फंक्शन दिया जाएगा और उसके बाद उसके इंटरवल बताए जाएंगे, तो based on the previous example हम उसे सॉल्व कर रहे होंगे, ठीक है। Using the derivative to find the velocity, तो डेरिवेटिव के जरिए से हम वेलोसिटी भी फाइंड कर सकते हैं, जैसे अभी ऊपर हमें फंक्शंस यहाँ पर दिया गया था एस ऑफ टी, इसी तरह यहाँ पर time t equal to zero पर a driver jump from the platform drive diving board that is 52 feet above the water, ठीक है, वाटर से fifty, 32, uh, above है, uh, जबकि टी की वैल्यूज जो है वो ज़ीरो है और उसी टाइम पर उसने, uh, जंप किया है। So the position of the driver, उस वक्त उस पोजीशन, uh, जो ड्राइवर की है वो ये इस फंक्शन को फॉलो कर रही है जो कि पॉजिटिव फंक्शन है। अब बेस्ड ऑन दिस हमें मालूम करना है what does the driver hit the water, ठीक है, and what is the driver velocity at impact, ठीक है। हमें, अ, सबसे पहले वाटर बतानी है कि, अ, ड्राइवर हिट कब करेगा और साथ ही साथ ये भी बताना है कि उसका, उसकी वेलोसिटी क्या होगी जब वो इम्पैक्ट करेगी, ठीक, बेस्ड ऑन द फंक्शन। अब हमने सिंपली क्या किया, अ, जो टी प्लस था, क्योंकि हमें एस की वैल्यू ज़ीरो दी गई है, ठीक है, to find the time t when the driver hits the water let s equal to zero, तो हमने इस पर एज्यूम कर लिया कि एस की वैल्यू ज़ीरो है। तो फंक्शन था sixteen t square plus sixteen t plus thirty two, तो जो टी स्क्वायर था हमने उसे इस तरह से ओपन कर लिया, अ, कि फैक्टर्स बनाते हुए, यानी इस फंक्शंस के हमने फैक्टर्स बना लिए और फैक्टर बनाने के बाद आप किसी तरह से भी इस फंक्शन को सॉल्व कर सकते हैं, अ, लीनियर अलजेब्रा को कॉल करते हुए। तो इससे ईदर एंड और, क्योंकि ये क्वाड्रेटिक फॉर्म पे है तो ईदर और पे दो वैल्यूज मिल जाएंगी, जैसे यहाँ पर टी की वैल्यू माइनस वन एंड टू मिल रही है। तो because t is greater than equal to zero, choose a positive value to conclude that, तो हमने पॉजिटिव वैल्यूज चूज की। तो एस बार टी अगर मैं इस फंक्शन का डेरिवेटिव निकाल लूँ तो ये हो जाएगा दिस वन, ठीक है, जब ये फंक्शन का डेरिवेटिव आ गया तो इस जगह पर टी की वैल्यू पे मैं क्या पुट कर दूंगा, 2। जैसे मैंने पुट किया मुझे वैल्यू मिल गई। तो जब ये वैल्यू मिली तो इसका मतलब ये हुआ कि जो ऑब्जेक्ट है या ह्यूमन जो जंप कर रहा है वो डाउन यानी नीचे की तरफ कर रहा है। यही वजह है कि उसकी नेगेटिव वैल्यूज आ रही है। ये भी हमने अबव प्रॉब्लम पे भी देखा था। तो इस चीज़ से हमें ये समझ में आ रही है कि फिजिक्स के अंदर किसी ऑब्जेक्ट को की वेलोसिटी फाइंड करने के लिए भी डेरिवेटिव का इस्तेमाल किया जा रहा होता है, which in the sense of the real life examples जो अभी हमने यहाँ पर करके भी देखा। So that's all about the session, जिसमें हमने uh, एक तो रूल डिस्कस किया ट्रिग्नोमेट्रिक साइन एंड कॉस के, उसके बाद हमने rate of change की कुछ बेसिक एग्जांपल जानी। अब हम देखते हैं कि ट्रिग्नोमेट्रिक्स के फंक्शंस क्या-क्या हैं, और अगर हमें सिंपली कोई ट्रिग्नोमेट्रिक का फंक्शंस दिया जाए तो रूल हमें क्या कहता है कि उस ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस का डेरिवेटिव एक्चुअल होगा क्या। वैसे तो ट्रिग्नोमेट्रिक के मल्टीपल फंक्शंस हो सकते हैं, लेकिन ये 6 बेसिक फंक्शंस हैं जो multiple times in a sense of the questions पूछे जा रहे होते हैं, तो इन्हें समझना हमारे लिए बेहद ज़रूरी है। अ, दो तो हमने देख लिया कि अगर हमें साइन एक्स दिया जाता है तो हम इसका derivative directly based on the rule cos x लिखेंगे। कॉस एक्स का माइनस साइन एक्स होता है, टेन एक्स का सेक स्क्वायर एक्स लिखा जाएगा, जबकि कॉट का माइनस कॉस सेक स्क्वायर लिखा जाएगा। सिंपल सेक एक्स का, अ, sec x plus, uh, sorry, sec x dot tan x होगा, और कॉस एक्स अगर हमें मुझे दिया जाएगा तो मैं इसे minus cos x dot cot x लिखूंगा। तो ये कुछ 6 रूल्स थे based on the trigonometric functions, और अगर मुझे इस तरह की कुछ रूल्स दिए जाएं तो मैं डायरेक्टली इन्हें फॉलो करते हुए उनके ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस डेरिवेटिव लिख रहा हूँ। तो भी you will understand everything about this session. थोड़ी सी चीज़ें ट्रिकी ज़रूर हैं, लेकिन जैसे जैसे हम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते रहेंगे in a form of the sense तो हमें पता होगा। Last but not the least, हमें ये बात हमेशा याद रखनी है कि ट्रिग्नोमेट्रिक में जब भी कोई फंक्शंस फॉर्म पर होता है, यानी सिंपल साइन पर है, तो जब ये डेरिवेटिव पर आ रहा है तो ये कॉस के स्ट्रक्चर को फॉलो कर रहा है। कॉस का मतलब है कि ये कोन के फेज बना रहा है, जबकि जब तक ये नहीं था तो ये इस सेंस में इस तरह से बना रहा होता है, ठीक है, यानी हायर एंड लोअर वैल्यूज। तो जब भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का हम डेरिवेटिव लेते हैं तो अपने स्ट्रक्चर को, अपनी बॉडी को चेंज कर रहा होता है, ठीक है। तो that's all about in this session. Next session पे जाएंगे तो हम फर्दर पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे 2.3 के। Uh, इसी तरह से जुड़े रहें uh, ताकि आप कमिंग आने वाली वीडियोस को आप बर वक्त आसानी के साथ सीखते रहें। वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। नेक्स्ट सेशन पे मिलते हैं। See you there.